हेलो दोस्तों, स्ट्राइड SCIENCE CLASSES में आपका स्वागत है। तो आज हम पढ़ने वाले class ten geography chapter one, जिसमें V V I two marks all question होंगे और ये स्पेशली आपको बिहार बोर्ड 2023 एग्जाम के लिए है। जिन विद्यार्थियों को 2023 में एग्जाम देना है, ऐसे प्रश्नों को आप ज़रूर पढ़ें और ऐसे आपको लगभग पाँच छः वीडियो होगा जिसमें आपकी पूरी geography आपकी कवर हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, देर किए बिना हम अपने टॉपिक पे, अ, क्वेश्चन पे आते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि ऊर्जा के स्रोत क्या होते हैं। तो ऊर्जा के स्रोत कितने होते हैं? तो सबसे पहले दोस्तों ऊर्जा के जो स्रोत होते हैं वो दो होते हैं। कितने होते हैं दोस्तों? दो होते हैं, एक अनवीकरणीय और एक नवीकरणीय। दोस्तों आप पहले ऐसे समझ लीजिए, अनवीकरणीय मतलब जिसे आप दोबारा से प्राप्त नहीं करेंगे। एक बार जब ये पूरा पूर्ण रूप से खत्म हो जाएगा तो आप जिसे दोबारा से प्राप्त नहीं करेंगे उसे अनवीकरणीय स्रोत कहा जाएगा। जैसे कोयला अगर एक बार खत्म हो गया ना पृथ्वी पर से, तो फिर लाखों वर्ष लग जाएँगे, मतलब फिर भूकंप आएगा, फिर उसके बाद कोयला बनेगा, पेट्रोलियम बनेंगे, प्राकृतिक गैस बनेंगे। ठीक है दोस्तों। और नवीकरणीय स्रोत जिसे एक बार आप उपयोग करने के बाद फिर आप दोबारा उसे बार बार उपयोग में ला सकते हैं, तो उसे हम लोग नवीकरणीय कहते हैं। तो ये दोस्तों है क्या कि अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत या परंपरागत ऊर्जा का स्रोत किसे कहेंगे? तो वैसा ऊर्जा का स्रोत जिसका, जिसको एक बार उपयोग करने के बाद दोबारा उपयोग में नहीं लाया जा सकता है, तो उसे हम लोग अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत या परंपरागत ऊर्जा का स्रोत कहते हैं। जैसे तापीय ऊर्जा, कोयला, पेट्रोलियम पदार्थ, अ, पेट्रोलियम पदार्थ, प्राकृतिक गैस, फिर दोस्तों जल, अ, ऊर्जा इत्यादि। इसके अलावा uranium, thorium, germanium, beryllium, plutonium इत्यादि। दोस्तों कम से कम दो तीन एग्जाम्पल लिखिए, काफ़ी है। अब दोस्तों, अ, नवीकरणीय का ऊर्जा का वैसा स्रोत जिसका बार बार उपयोग करते हैं, अर्थात एक बार उपयोग करने के बाद दोबारा ऊर्जा प्राप्त हो जा, किया जा सकता है, तो उसको हम लोग नवीकरणीय या गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत कहते हैं। जैसे आपका सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा इत्यादि। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, भारत के किन किन भागों से डेल्टा का विकास हुआ है और यहाँ की मृदा की विशेषता क्या है? दोस्तों जैसे सवाल हो वैसे आप पेपर में लिखने का प्रयास कीजिए। 2018 में एग्जाम पूछा हुआ दोस्तों सवाल है। तो भारत के देखिए दोस्तों, भारत के पूर्वी तटीय मैदान में डेल्टा का विकास हुआ है। भारत के पूर्वी तटीय मैदान में, किस मैदान में दोस्तों? पूर्वी तटीय मैदान में डेल्टा का विकास हुआ है। और पूर्वी तटीय मैदान जैसे दोस्तों गोदावरी नदी में हुआ है, कृष्ण नदी इत्यादि नदियों में हुआ है। अब दोस्तों इसकी विशेषता क्या है? तो यहाँ की मृदा की विशेषता है दोस्तों निम्नलिखित है। पहली विशेषता है कि यह जलोढ़ मृदा है, दूसरी विशेषता काफ़ी उपजाऊ है और यह भूरे रंग की होती है। नेक्स्ट दोस्तों मैग्नीज के उपयोग पर प्रकाश डालिए, मतलब मैग्नीज का उपयोग आपको बताना है। तो दोस्तों मैग्नीज का उपयोग निम्नलिखित है, शुष्क बैटरियों के निर्माण में, दूसरा दोस्तों फोटोग्राफी में, चमड़ा और माचिस उद्योग में, जंगरोधी इस्पात बनाने में, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, कांच बनाने में, बिजली के सामान बनाने में इत्यादि में दोस्तों। तो कम से कम दो तीन जरूर याद रखेंगे कि शुष्क बैटरी बनाने में दोस्तों, फोटोग्राफी में, चमड़ा में उद्योग में, जल इस्पात बना, जलरोधी इस्पात बनाने में, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में दोस्तों।
ब्लीचिंग पाउडर दोस्तों विरंजक चूर्ण भी कहा जाता है। इसको इंग्लिश में केमिकल नाम जो होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, लोह अयस्कों के प्रकार के नाम लिखिए। तो लोह अयस्कों के प्रकार दोस्तों निम्नलिखित है। दोस्तों सबसे पहले एक बात ये जान लीजिए, अयस्क क्या होता है? तो जिससे खनिजों में से धातु को कम खर्च और आसानी से प्राप्त की ली जाए तो वैसे खनिज को ही अयस्क कहा जाता है और इसे इंग्लिश में ओर कहते हैं। तो दोस्तों लोहा के जो अयस्क हैं वो आपके जनरली तीन हैं, एक हेमेटाइट है, मैग्नेटाइट है, लिमोनाइट है, इसके अलावा सीडेराइट भी होता है। अब दोस्तों हेमेटाइट में लोहा का अंश कितना है? अड़सठ परसेंट, मैग्नेटाइट में साठ परसेंट और लिमोनाइट में चालीस परसेंट। हेमेटाइट को लाल अयस्क कहते हैं, मैग्नेटाइट को काला अयस्क और लिमोनाइट को पीला अयस्क कहते हैं। दोस्तों आप स्क्रीनशॉट भी लेते जाएंगे, वीडियो पॉज कर कर उसके बाद आप कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, आप इस वाले नोट स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, आप पहले वीडियो को स्क्रीनशॉट ही ले लीजिएगा पॉज कर कर। तो जलोढ़ मृदा का विस्तार वाले राज्यों का नाम बताइए और इस मृदा से दोस्तों कौन सी फसलें उगाई जाती है। तो जलोढ़ मृदा का जो विस्तार आप ऐसे लिखेंगे, जलोढ़ मृदा के विस्तार वाले राज्यों के नाम निम्नलिखित है। ठीक है, ऐसे लिखेंगे जलोढ़ मृदा विस्तार राज्यों के नाम क्या है दोस्तों, निम्नलिखित है। जैसे दोस्तों उत्तर प्रदेश है, फिर है दोस्तों बिहार है, ठीक है दोस्तों क्या है दोस्तों बिहार है, पंजाब है, राजस्थान है, ठीक है दोस्तों गुजरात है, बंगाल है इत्यादि। दोस्तों चार पांच नाम लिख देंगे हो जाएगा। और फिर आप लिखेंगे दोस्तों इस मृदा से कौन सी, इस मृदा से मक्का दलहन जैसी फसलें उगाई जाती है, गन्ना चावल मक्का दलहन जैसी फसलें उगाई जाती है। नेक्स्ट सवाल है हमारा दोस्तों खनिज, खनिज क्या है, इसके संरक्षण के प्रवर्धन को बताया दोस्तों। तो जिससे दोस्तों खना खदानों से खोद कर निकालते हैं उसे खनिज कहते हैं। जैसे कोयला को खोद कर निकालते हैं तो कोयला एक खनिज है, बॉक्साइट को खोद कर निकालते हैं बॉक्साइट खनिज है, ठीक है दोस्तों। अब है दोस्तों कि जिससे खदानों से खोद कर निकालते हैं उसे खनिज कहते हैं। और अगर दोस्तों ये जो खनिज होते हैं वो अनवीकरणीय संसाधन होते हैं। अनवीकरणीय संसाधन मतलब ये एक बार जब खत्म होगा तो दोबारा प्राप्त नहीं होगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि सीमित मात्रा में है, अतः इसका अति दोहन नहीं करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे बचाना चाहिए और ये बचाने के जो प्रोसेस होते हैं उसे प्रबंधन कहा जाता है। पेट्रोलियम से किन किन वस्तुओं का निर्माण होता है दोस्तों? पेट्रोलियम से निम्नलिखित वस्तुओं का निर्माण होता है। आप तीन चार याद रखेंगे दोस्तों, गैसोलीन, डीजल, पेट्रोल, कीटनाशी, प्लास्टिक, साबुन इत्यादि, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों कि खादर और बांगर में कोई तीन अंतर स्पष्ट करें। दोस्तों खादर और बांगर में निम्नलिखित अंतर है। खादर देखिए जलोढ़ मिट्टी, ये मिट्टी का प्रकार है दोस्तों, जलोढ़ जो है, जलोढ़ मिट्टी को हम लोग खादर, नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं और पुरानी जलोढ़ मिट्टी होगी तो उसे बांगर कहते हैं। और इनके जो मिट्टी कण होते हैं महीन होते हैं और इनके मिट्टी कण मोटे होते हैं। ये सीमावर्ती क्षेत्र में पाए जाते हैं और ये दूरवर्ती क्षेत्र में पाए जाते हैं। और ये बाढ़ आने पर हर साल पानी इन पर चढ़ जाता है, लेकिन इन पर हर साल पानी नहीं चढ़ता है।
नेक्स्ट है दोस्तों, जल संसाधन के क्या उपयोग है लिखें। तो जल संसाधन, जल से प्राप्त संसाधन को जल संसाधन कहते हैं और इसके उपयोग दोस्तों निम्नलिखित है। जल संसाधन का उपयोग निम्नलिखित है। ऐसे आप पेपर में लिखें दोस्तों कि जल से प्राप्त संसाधन जल संसाधन कहते हैं और जल संसाधन उपयोग निम्नलिखित है। पहला दोस्तों सिंचाई करने में, मतलब खेत को मतलब जो पानी वानी सप्लाई दिया जाता है दोस्तों वो सिंचाई करने में। विद्युत उत्पादन करने में दोस्तों टरबाइन लगाकर, मतलब हम लोग क्या करते हैं डैम बनाकर फिर टरबाइन लगाकर जलों से विद्युत उत्पादन किया जाता है। स्नान भी आप करते हैं दोस्तों, मछली भी पालते हैं दोस्तों। फिर उसमें इस जल में दोस्तों शिप भी चलाते हैं। क्या चलाते हैं? शिप, मतलब दोस्तों जहाज भी चलाया जाता है। अब दोस्तों फसल चक्र मृदा संरक्षण में किस प्रकार सहायक है दोस्तों? तो सबसे पहले हम फसल चक्र को समझते हैं। फसल चक्र क्या होता है दोस्तों? तो आप क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए दोस्तों कि कभी आप गेहूं बोते हैं, कभी चावल बोते हैं और फिर उसमें दलहन बो देते हैं, ठीक है। तो इसको प्रक्रिया का फेर बदल कर अगर बुनते हैं तो इसे फसल चक्र कहते हैं। मतलब वर्ष में फसल को फेर बदल कर बोने की प्रक्रिया को फसल चक्रण कहा जाता है। और इस प्रक्रिया में तीन सालों में कम से कम एक बार दलहन की खेती करनी चाहिए, जिससे आपकी मिट्टी की नाइट्रोजन शक्ति मड बनी रहेगी और इस प्रकार फसल चक्रण मृदा संरक्षण में आपका सहायक हो जाता है। अब देखिए भारत के नदियों के प्रदूषण का वर्णन करें तो भारत में नदियों के प्रदूषण का निम्नलिखित है। पहला दोस्तों कि देखिए कारखाने के जो अपशिष्ट जल हैं उससे प्रदूषित होता है, जो भी कारखाना का अपशिष्ट जल रहेगा। घरेलू कचरे के प्रवाहित करने से, जैसे कूड़ा कचरा होते हैं कुछ लोग जितना भी मतलब धूप उप रहता है सारे को ले जाकर उसमें प्रवाहित करते हैं। मृत शरीरों के प्रवाह करने से, जब भी कोई बॉडी डेथ कर जाती है तो उसे आप ऐसे ही लोग प्रवाहित करते हैं। मवेशियों को धोने से, फिर दोस्तों कपड़े का अपशिष्ट को धोने से। नेक्स्ट है दोस्तों वन पर्यावरण के महत्व का वर्णन कीजिए और वन पर्यावरण के महत्व का वर्णन कीजिए, मतलब वन के बारे में, मतलब पेड़ और के बारे में आपको महत्व को बताना है। तो दोस्तों आपको पता नहीं पेड़ से हमें ऑक्सीजन मिलती है, ये कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करता है, इसी वजह से वर्षा होती है और इससे भूमि का जो जल है उसको बढ़ा रहता है। और ये मृदा कटाव, जहाँ पेड़ लगा देंगे तो मृदा कटाव क्या होगा, कम होगा, मतलब मिट्टी को ये जड़ से जकड़ कर पकड़ लेता है। तो पहला है दोस्तों वनों के पर्यावरण महत्व बहुत निम्नलिखित है। ऑक्सीजन का संतुलन बनाए रखता है, कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बनाए रखता है, वर्षा जल का संतुलन बनाता है, भूमिगत जल का स्तर वृद्धि करता है और मृदा कटाव को रोकने में मदद करता है। नेक्स्ट दोस्तों उद्योगों से प्रदूषण कैसे फैलता है? उद्योगों से मतलब कल कारखानों से, तो उद्योगों से निम्नलिखित प्रकार से प्रदूषण फैलता है दोस्तों। पहली बात, उद्योग से जो निकलने वाला गैस होता है कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, इनसे क्या होता है, प्रदूषण फैलता है। ये जब वातावरण में मिल जाते हैं दोस्तों तो ये क्या होता है, जो मतलब बादल जब इन पे बारिशें होती है तो इसके द्वारा दोस्तों इन गैसों से अम्लीय वर्षा होती है। क्या दोस्तों, अम्लीय वर्षा। और इस अम्लीय वर्षा दोस्तों मिट्टी जो है उपजाऊ कम हो जाती है और मिट्टी उपजाऊ कम हो जाएगी दोस्तों तो फसल अच्छी नहीं होगी और फसल अच्छी नहीं होगी दोस्तों तो आर्थिक लाभ कम होगा किसानों को।
और तो उद्योग, उद्योगों से उत्पन्न ध्वनि। अब दोस्तों उद्योग जो कल कारखानों में साउंड निकलती है उससे क्या होता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा साउंड निकलती है तो उससे साउंड पोल्यूशन होती है दोस्तों। पंचानवे डेसिबल से अगर जो दोस्तों ज़्यादा हो जाती है तो वो साउंड पोल्यूशन कहा जाता है, माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों गर्म जल को ठंडा किए बिना नदियों में प्रवाहित करने से। अब दोस्तों जब गर्म, जब ही कल कारखाने के जो गर्म जल होते हैं और उसे बिना अगर ठंडा किए अगर नदी में प्रवाहित करते हैं तो वहाँ पर दोस्तों बैक्टीरिया जो वगैरह उत्पन्न होने लगते हैं और वैसे पानियों को प्रवाहित करने से दोस्तों पानी में फ्लोराइड की मात्रा बढ़ जाती है और इस पानी को जब वो कोई जीव जंतु पीता है तो वो मरने की संभावना होती है। जैसे दोस्तों कानपुर में चमड़े उद्योग की नदियों, चमड़े उद्योग, उद्योग से वहाँ की नदियों में फ्लोराइड की सांद्रता बढ़ गई है, जिसके अनेक प्रकार के जीव जंतु इसे पीने के बाद मारे जाते हैं। नेक्स्ट है तो मृदा के निर्माण के कार्य को लिखिए। तो मृदा के निर्माण के कारक जो है, सॉरी यहाँ पे कारक लिखा गया है, कारक है दोस्तों, मतलब कौन कौन फैक्टर है जिससे मृदा बन सकता है। तो दोस्तों चट्टानों से, मतलब चट्टान, अब इसमें आप ये भी लिख सकते हैं जब चट्टान टूटते हैं तो उनके जो महीन कण होते हैं जिससे मृदा का निर्माण होता है। चट्टानों का जो छोटा छोटा दोस्तों कण होगा उन कणों से क्या होता है, मृदा का निर्माण होगा जब वो मिट्टी में घुल जाएंगे। और दोस्तों जलवायु, क्लाइमेट, मतलब दोस्तों देखिए जब जलवायु परिवर्तन होता है ना तो मृदा का निर्माण होता है, जैसे बारिश आती है, फिर आपका ठंडी शीत ऋतु आता है, इस तरह से। और दोस्तों वनस्पति, मतलब दोस्तों पेड़ पौधे होते हैं, इन पेड़ पौधों से भी क्या दोस्तों मृदा का निर्माण होता है, वो भी मिट्टी को जकड़ के रखते हैं। फिर दोस्तों जैव पदार्थों के, दोस्तों सूक्ष्म जैव पदार्थ में दोस्तों सूक्ष्म जो पदार्थ होते हैं उनसे भी क्या होता है, मृदा का निर्माण होता है। फिर दोस्तों खनिज कण, खनिज कण मतलब जैसे कोयला हो गया तो उसके जो मतलब पार्टिकल होंगे, छोटे छोटे पार्टिकल होंगे, वो भी जब मिट्टी में घुल जाएंगे तो भी क्या करते हैं दोस्तों, मृदा का निर्माण करते हैं। मतलब खनिज कण जो होते हैं वो मिट्टी में घुलकर मृदा का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों गोंडवाना समूह में कोयला किस किस क्षेत्र में पाया जाता है, नाम लिखिए। तो गोंडवाना समूह में कोयला जो है क्षेत्र के नाम निम्नलिखित है। दामोदर घाटी में पाया जाता है, सोन घाटी में पाया जाता है, महानदी घाटी में पाया जाता है, वर्धा गोदावरी घाटी में। फिर से दोस्तों दामोदर घाटी में, सोन घाटी में, दामोदर घाटी में, सोन घाटी में, महानदी घाटी में, वर्धा वर्धा गोदावरी घाटी में। अब दोस्तों ये जो गोंडवाना गोंडवाना समूह है इसमें छियानवे परसेंट कोयला का भंडार है और ये कितना वर्ष पूर्व खोजा गया था दोस्तों, तो 20 करोड़ वर्ष पूर्व खोजा गया था दोस्तों, ये ऑब्जेक्टिव में भी आता है। नेक्स्ट सवाल है हमारे दोस्तों, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में क्या अंतर है? तो धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में निम्नलिखित अंतर है। एक तरफ जो दोस्तों धात्विक खनिज और एक तरफ आपका अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज को अगर आप गलाएंगे तो धातु प्राप्त होगा, लेकिन अधात्विक खनिज को गलाएंगे तो आपका धातु धातु प्राप्त नहीं होगा। धातु खनिज होता है कठोर और चमकीले होते हैं और अधात्विक खनिज में अपनी चमक होती है। इनकी क्या होती है दोस्तों, अपनी चमक होती है।
अब दोस्तों ये जो धात्विक खनिज होते हैं ये आग्नेय चट्टान से प्राप्त होते हैं और अधात्विक खनिज प्रदार चट्टान से प्राप्त होते हैं। धात्विक खनिज को पीटकर हम लोग तार बना सकता है और ये टूटेंगे नहीं, लेकिन अधात्विक खनिज को आप पीटने का पीटकर आप तार भी नहीं बना सकेंगे और पीटिएगा तो ये चूर चूर हो जाएगा दोस्तों। और दोस्तों सौर ऊर्जा का उत्पादन कैसे करते हैं? दोस्तों सौर ऊर्जा का उत्पादन सौर प्लेटों से किया जाता है और इन प्लेटों पर जब आप सूर्य की विकिरण आती है तो ये अवशोषित कर लेती है, जिससे आपके सौर ऊर्जा प्राप्त होता है। और ये जो सौर ऊर्जा है आपका वातावरण के लिए अनुकूल होता है, मतलब अच्छा होता है और इससे प्रदूषण भी नहीं होता है दोस्तों। और सौर ऊर्जा का सर्वाधिक जो विकास है वो राजस्थान में क्या दोस्तों, राजस्थान में। नेक्स्ट तो पर्णपाती वनों में किन्हीं चार वृक्षों के नाम लिखिए। पर्णपाती जिसमें ज़्यादातर दोस्तों पत्ते होते होते हैं, तो पर्णपाती वृक्षों के किन्हीं चार वृक्षों के जो नाम है दोस्तों निम्नलिखित है। साल वृक्ष है, ठीक है, बहुत बड़े बड़े पत्ते होते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों नीम का वृक्ष है, फिर दोस्तों सागवान है, फिर क्या है दोस्तों शीशम है। और दोस्तों परमाणु शक्ति किन किन खनिजों से प्राप्त होता है? परमाणु शक्ति मतलब दोस्तों जैसे कि नाभिकीय रिएक्टर, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन के एक अभिक्रिया होती है एक, जिसमें आपको मतलब परमाणु हथियार बनाए जाते हैं, जैसे परमाणु बम, हाइड्रोजन बम बनाए जाते हैं। नाभिकीय संलयन से परमाणु बम बनाते हैं और नाभिकीय, नाभिकीय विखंडन से परमाणु बम और नाभिकीय संलयन से हाइड्रोजन बम बनाया जाता है। और दोस्तों परमाणु शक्ति यूरेनियम, ग्रेफाइट, प्लूटोनियम। परमाणु शक्ति यूरेनियम दोस्तों, ग्रेफाइट और प्लूटोनियम खनिजों से प्राप्त किया जाता है। और भारत में यूरेनियम का जो भंडार है वो झारखंड में है और यहाँ पर जो, जो इसका फैलाव कितना है झारखंड में, तो चौरानवे किलोमीटर आपका पूरा क्या यूरेनियम का आपका फैलाव है। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। दोस्तों वीडियो को बहुत ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करें, ठीक है, ताकि दूसरे को भी मतलब इसका लाभ ये लोग उठा पाए। दोस्तों ये मैंने एकदम अपनी भाषाओं में, खुद की भाषाओं में लिखने का प्रयास किया था और एकदम आसानी से आसानी भाषाओं का आपको लिखने लिखा गया है। अगर आप इसे याद करते हैं आपको जल्दी ही आपको याद हो जाएगा।